असलाम अलेकुम दोस्तों मैं हूँ जफिर रहमान और आज चाइनीज लेंग्विज कोर्स कम्प्लीट इन उर्दू के लेक्चर नंबर 15 के साथ हाजिर हूँ तो स्टार्ट करते हैं यह देखें दोस्तों हमारे पास आज जो वर्ड है वो है चू जट एच यू चू ठीक है इसका मतलब है तू लिव रहना मतलब रहना चू मतलब रहना तू लिव चू ठीक है इसी तरह मारे पास एक वर्ड है जाए जाए मतलब एट या इन मे या पर ठ ठीक है एटिन के लिए हम को सा वर्ड यूज करते हैं चाइनीज जाइ जाइ ठीक है उसके बाद ये वर्ड है मारे पास नार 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 मतलब क्या है वेर कहां ठीक है किदर नार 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 ये हम ये question करने के लिए से use करते हैं तो इसकी example देखते हैं नी चू जाइनार तुम रहते हो नी मतलब तुम चू तुलिव तुम रहते हो जाइ एट नार कहां तुम कहां रहते हो इसका मतलब क्या हो गया? वेर डू यू लिव? तुम कहां रहते हो? अगर हमने पूछना हो तो कैसे बोलेंगे? नी चू जाए नार नी मतलब तुम चू मतलब रहते हो जाए मतलब पर एड इन और नार मतलब कहां? नी चू जाए नार नी चू तुम रहते हो जाए नार कहां? ठीक है? तो नी चू जाए नार वेर डू यू लिव? तुम कहां रहते हो? तो इसी का जवाब इस क्वेस्चन के अंदर ही होगा या नी नी के जगा बाल कहा देंगे वा चू मैं रहता हूँ जाए लहोर लहोर में इसी तरह हम किसी रिलेशन के लिए पूछ सकते हैं था दा पापा था दा पापा उसके अबू चू रहते हैं जाए नार कहां? था दा पापा चू जाए नार तो आंसर क्या होगा? था दा पापा चू जाए इसलामाबाद यानि नार की जगा इसलामाबाद लोकेशन लग जाएगी जिस जगा पर वो रहते हैं उसके अबू रहते हैं इसलामाबाद में थीक है? अब दोस्तो हमारे पास नेक्स वर्ड है चाइनीज D-I-F-A-N-G D को हमें पता है हम ते से प्रोनाउंस करते हैं तो क्या बन जगा? ती फंग यानि प्लेस जगा ती फंग प्लेस जगा ठीक है? मतलब क्या हो गया? प्लेस या जगा ती फंग कैसे बोलेंगे? ती फंग ठीक है? तो दोस्तो पहले मैं आपको बता दूँ के ती फंग हम किसलिए यूज करते हैं? फॉर इंग्जेंपल आपने किसी से क्वेस्चन पूछा जैसे मैं अभी पीछे देखा क्या आप कहां रहते हैं? वो कहता है जी मैं लहूर में रहता हूँ फिर क्वेस्चन आगे आता है कि लहूर में किस जगा? अगर हमने ये पूछना हो कि लहूर में किस जगा? तो ये कैसे पूछेंगे? तो चले देखते हैं अब यह देखें जाए लहोर, लहोर में शम्मा, शम्मा हमने देखा था वट के लिए यूज करते हैं, ठीक है शम्मा का मतलब क्या था, वट शम्मा तीफंग, किस जगा लहोर में किस जगा, यानि जाए लहोर जाए एट इन लहोर जो भी लोकेशन है उस लोकेशन में शम्मा तीफंग किस जगा तीफंग प्लेस या जगा ठीक है इस तरह से अब यह देखें अब यह पूछता है से नी चू जाए नार तुम कहां रहते हो यह कहता है वा चू जाए लहोर मैं लहोर में रहता हूँ अब यह मजीद इससे पूछता है जाए लहोर में शम्मा तीफंग किस जगा फिर यह आसर देगा जाए लहोर में शादरा यानि के लहोर में शादरा ठीक है जिस जगा पर यह रहता है ओके इसी तरह दोस्तों अभी तक तो हमने देखा कि हम question करते हैं तुम कहां रहते हो where do you live लेकिन बाद रुकाद हम ऐसे पूछते हैं कि तुम कहां हो अभी तुम कहां हो तो वो कैसे पूछेंगे वो इस तरह से कि नी जाए नार यानि चू को बस हम खतम कर देंगे नी जाए तुम हो नार कहां where are you नी जाए नार तुम कहां हो ठीक है अभी देखें नी जाए नार तुम कहां हो इसने reply किया वा जाए मैं हूँ चया गर ठीक है तो इसने कैसे reply किया वा जाए चया चया मतलब घर मैं गर पे हूँ ठीक है इसने इसने पूछा के नीदच्या तुम्हारा गर जाए नार कहा है नीदच्या जाए नार तुम्हारा गर कहा है उसने जवाब दिया वादच्या जाए लहोर मेरा गर लहोर में है ठीक है जाए मतलब एट और इन के लिए हम इसे यूज़ करते हैं इसी तरह इसने पूछा निद मामा जाए नार तुम्हारी मामा कहा है तो इसने कहा इसने reply दिया वा दा मामा जाए थादा फंगयोदाचिया ठीक है इसका मतलब क्या हुआ मेरी मामा जाए है थादा उसके फंगयोदाचिया दोस्त के गर यानि मेरी मामा अपने दोस्त के गर है ठीक है अब ये दोस्तों हमारे पास next word है B I यानि P, Chinese में B को हम किस तरह प्रोनाउस करते हैं P के तोर पर P मतलब pen यानि column, ठीक है pen को क्या कहते हैं Chinese में P P, जिस तरह English में P बोलते हैं और इसी तरह हमारे पास word है shoe, shoe मतलब book जिस तरह हम जूते के लिए shoe बोलते हैं इसी तरह आपने इसको बोलना है shoe, S-H-U, shoe shoe, shoe मतलब book तो इसकी example देखते हैं ये question इसे पूछता है ये person, नीदशू तुम्हारी किताब जाएनार कहा है ठीक है, shoe मतलब किताब वो कहते है, वादशू मेरी किताब जाए वादश्या मेरे गर है मेरी किताब मेरे गर है ठीक है वादश पी पू जाएच्या मेरा pen पू नहीं है जाएच्या गर में ठीक है, वादश पी ये देखें, वादश पी यानि ये पूरा नहीं है यानि ये मैंने आपको यू का ये का इस्तमाल भी दिखा दिया तो दोस्तो ये थी वीडियो उमीद है आपको समझाया होगा फिर भी कोई क्वेश्चन है कुमेंट में पुछेगा टेक केर अलाफिज लाइक करिएगा शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा चैनल को